स्वागत है आपका इस वीडियो में। बात करेंगे अवध विश्वविद्यालय b.Ed and m.Ed first year और सेकेंड ईयर के जो बैक पेपर होना था उसकी सेंटर के बारे में एक बहुत ही अच्छी न्यूज़ आ रही है। अवध विश्वविद्यालय b.Ed and m.Ed first year and second year back paper में जो सेंटर, अ, बैक पेपर होना था उसके सेंटर के रिगार्डिंग, परीक्षा केंद्र के रिगार्डिंग एक बहुत अच्छी न्यूज़ आ रही है। एक्चुअली सूचना आ गई है, तो वो सूचना क्या है मैं आपको पहले सविस्तार यहाँ पे देख लीजिए। नोटिफिकेशन अवध विश्वविद्यालय का ऑफिशियल वेबसाइट पे आ चुकी है और वो क्या है, b.Ed एवं m.Ed फर्स्ट ईयर अथवा सेकेंड ईयर 2021 बैक पेपर परीक्षा हेतु परीक्षा केंद्र निर्धारित किए जाने के संबंध में। तो ये आपकी सूचना है, ठीक है दोस्तों, ये मैं कहीं और से नहीं दिखा रहा हूँ, अवध विश्वविद्यालय के ऑफिशियल वेबसाइट पे। तो जैसे हम यहाँ पे क्लिक करते हैं एक पीडीएफ खुल के आता है और उसमें बाकायदा आपको बताया गया है कि अवध विश्वविद्यालय के b.Ed फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर अथवा तथा m.Ed फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर की बैक पेपर की परीक्षा केंद्र क्या निर्धारित की गई है। डेट देख लीजिए, डेट यहाँ पे 17/5/2022, अवध विश्वविद्यालय अयोध्या। अब यहाँ पे ध्यान से देखिए, एतद्वारा सभी संबंधित को सूचित किया जाता है। क्या किया जाता है कि दिनांक 24/5/2022 को b.Ed एवं m.Ed first year and second year के बैक पेपर की होने वाली परीक्षाओं को संपन्न कराने हेतु कुलपति महोदय के आदेशानुसार निम्नानुसार परीक्षा केंद्र निर्धारित किया जाता है। परीक्षा केंद्र से संबद्ध महाविद्यालय का विवरण निम्नवत है। अब कैसे है तो देखिए, आप चाहे संबद्ध महाविद्यालय का नाम b.Ed m.Ed पाठ्यक्रम से संबंधित समस्त महाविद्यालय, ये वो है जहाँ पे आप पढ़ते हैं, तो सभी महाविद्यालयों के बैक पेपर की परीक्षाएं कहाँ होंगी? आईईटी परिसर डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अवध विश्वविद्यालय। अवध विश्वविद्यालय का जो आईईटी परिसर है वहाँ पे आपका एग्ज़ाम सेंटर रखा गया है 24 तारीख को इसी महीने में। तो आपका परीक्षा केंद्र कहाँ होगा? यहाँ पे होगा। आप अपना एडमिट कार्ड अपने कॉलेज से प्राप्त करें या फिर, अ, इस यूनिवर्सिटी के वेबसाइट पे भी अपलोड किया जाता है, लेकिन अभी तक अपलोड नहीं किया गया है। तो जैसे ही अपलोड होगा आपको बताया जाएगा। अ, उसके साथ ही साथ आप अपने यूनि-, अ, सॉरी, अपने कॉलेज से भी, महाविद्यालय से भी आप प्राप्त कर सकते हैं अपना प्रवेश पत्र, एडमिट कार्ड। तो दोस्तों ये सूचना थी कि आपका जो एग्ज़ाम्स होना है बैक पेपर का, उसका सेंटर क्या निर्धारित किया गया है। उसका सेंटर निर्धारित किया गया है आईईटी परिसर अवध विश्वविद्यालय कैंपस के अंदर आपका निर्धारित किया गया है। साथ ही साथ मैं ये चेक कर रहा था कि कहीं कोई अपडेट तो नहीं आया है, अ, आपके एडमिट कार्ड के रिगार्डिंग। तो आइए मैं ऑनलाइन डायरेक्ट चेक कर लेता हूँ कि क्या आपका एडमिट कार्ड इशू हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो जहाँ तक मैं यहाँ पे चेक कर पा रहा हूँ अगर हम एडमिट कार्ड की बात करें तो एडमिट कार्ड अभी तक नहीं आया है। b.Ed और m.Ed वालों का अभी एडमिट कार्ड नहीं आया है। जैसे ही आता है दोस्तों मैं आपको यहाँ पे सूचित कर दूंगा। मगर हाँ, आप प्लीज़ अपने कॉलेज के संपर्क में रहें और अपने कॉलेज से ज़रूर प्राप्त करें अपना प्रवेश पत्र। तो दोस्तों यह सूचना थी, एक बार मैं फिर से रिपीट कर दूं कि अवध विश्वविद्यालय डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अवध यूनिवर्सिटी फैजाबाद अयोध्या, माफ़ कीजिएगा अयोध्या के जिन बच्चों को b.Ed m.Ed फर्स्ट ईयर अथवा सेकेंड ईयर में बैक पेपर देना था उनका डेट 24/5/2022 निर्धारित किया गया है और उनका exam centre IET campus, IET campus पता है आपको कहाँ है? अंडरपास से जो देवकाली की तरफ रोड जाता है वहाँ पे एक आईईटी कैंपस है, आप वहाँ पे पूछ सकते हैं, आप वहाँ पे जाके अपना एग्ज़ाम दे सकते हैं। तो ये सूचना एक बार फिर से आप देख लीजिए कि हम किस सूचना के बारे में बात कर रहे हैं, ताकि आपका एक बार और निश्चित हो जाए। वो है आईईटी परिसर doctor Ram Manohar Lohia Awadh university b.Ed M एवं m.Ed पाठ्यक्रम संबंधित सभी महाविद्यालयों को 24/5/2022 को यहाँ आके पेपर देना है। दोस्तों अगर आपको बैक पेपर देना है, आप मेरी तरफ से बहुत शुभकामनाएं। उम्मीद करते हैं आप और अच्छे से लिख के आएँ, आपका नंबर और अच्छा आए। ठीक है दोस्तों, बाकी कोई संबंधित कोई प्रश्न हो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं कोशिश करूंगा आपके उस प्रश्न को आंसर करने की। बहुत बहुत शुक्रिया। और दोस्तों एक और ख़ास सूचना यह है कि अगर आप b.Ed फर्स्ट ईयर या सेकेंड ईयर की एग्ज़ाम देने जा रहे हैं तो आप मेरे वीडियो को विजिट करिए प्लेलिस्ट पे, वहाँ पे बहुत आपको हेल्पफुल वीडियो मिलेगा, आप वहाँ से देख के जाएँ तो बहुत आपको सहायता मिलेगी पेपर लिखने में। बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों। कोई सूचना हो तो आप मुझसे, सॉरी, कोई प्रश्न हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। बाकी मुझे खुशी होगी अगर आप इस सूचना को अपने दोस्तों तक पहुँचाते हैं। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।